देखिए, मैं जो भी अपनी वीडियो आपको शेयर करता हूँ वो सारी चीज़ें मैं उस घटनाओं को रीड करके ही शेयर करता हूँ। यानी घटना का मतलब यह हुआ कि जो हमारे साथ हुआ है या हमारे द्वारा कोई चीज़ हुआ है, उस सारे घटनाओं को मैं रीड आउट करके ही सारी वीडियो को शेयर करता हूँ। तो उसमें तो उसमें आपको जो भी उचित लगे उसे आप फॉलो कर सकते हैं और अन्यथा आप उसे अवॉइड भी कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं सिर्फ जो भी चीज़ें हैं हो रही हैं वो मैं वही आपको शेयर कर रहा हूँ, जो कि एक सही हमारा वो मानने का मतलब है कि जो भी एक्सपीरियंस में आ रहा है वही मैं शेयर कर दे रहा हूँ, बस इतना ही केवल काम कर रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, ये जो आप टेक्नोलॉजी की बदलाव देख रहे हैं बहुत ही फास्ट तरीके से जो चेंज हो रहे हैं, यानी जो हमारा इस समय जो टेक्नोलॉजी है 2025 में कुछ और सारी चीज़ें बदल जाएंगी। तो ये मेरा कोई बदलाव नहीं है, ये सब सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी का है, ये इसमें मेरा कोई गलती नहीं है। इसमें मैं आपको सिर्फ ये मतलब अलर्ट करने का जो काम कर रहा हूँ, हर चीज़ों के बारे में बताना, जो टेक्नोलॉजी जो मेरे एक्सपीरियंस में आ रहा है, जो मुझे समझ में आ रहा है, वही सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। फॉलो करना ना करना वो आपका काम है। देखिए, जैसे हमारा एंड्रॉयड सिस्टम है, इसमें eMMC यहाँ पे इस समय आप अधिकतर देखते होंगे वीडियोज़ के द्वारा या कहीं और भी जो प्रॉब्लम आ रहे हैं, यानी इसमें जो हमारा स्टोरेज का सिस्टम है, यानी पहले जो स्टोर करने का जो तरीका था वो अलग था, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी अपडेट हुआ, जैसे जैसे ये भी एक सिस्टम है जो अपडेट होकर सामने स्टोरेज का जो काम है, ये है eMMC। इसका फुल फॉर्म है इम्बेडेड ये मल्टीमीडिया, यानी ई से हुआ एम्बेडेड, यानी ई से, और यम यम सी मतलब हुआ, यम मतलब हुआ मल्टी, फिर दूसरा यम ये इंडिकेट करता है मीडिया, फिर ये सी बताता है कार्ड, यानी ये एम्बेडेड मल्टीमीडिया कार्ड इसका जो है फुल फॉर्म है। और ये काम क्या है इसका मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम का जो सॉफ्टवेयर है इसी में रहता है, और एंड्रॉयड का जो एप्लीकेशन है उसका भी जो सारा सिस्टम है उसका भी सॉफ्टवेयर इसमें रहता है। इसके अलावा हमारा जो इंटरनल स्टोरेज है वो भी इसी में इंक्लूड रहता है। यानी इस ऑपरेटिंग सिस्टम से ये अलग हटके है, इसी के द्वारा सॉफ्टवेयर के द्वारा इसे ये जो इस सिस्टम डिज़ाइन किया गया है ये ऑपरेट करता है। यानी इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी, अगर एक भी डाटा करप्ट होगा या ब्रेकडाउन होगा तो इससे सारे सिस्टम पे इफ़ेक्ट पड़ेगा और ये सिस्टम वहाँ पे स्टॉप हो जाएगा, रुक जाएगा या ऑन नहीं होगा या जो भी प्रॉब्लम होगा, क्योंकि इस समय जो भी टेक्नोलॉजी है वो सॉफ्टवेयर पे डिपेंड है और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होंगे जो आपको देखने मिलेंगे। जैसे हमारा हार्डवेयर वाइज पहले जो प्रॉब्लम होते थे वो हमारा कैपेसिटर हुआ, आईसी हुआ और रेजिस्टेंस हुआ या सर्किट ब्रेकडाउन हुआ लेकिन अब क्या है, अब टेक्नोलॉजी में इतने सारे इम्प्रूवमेंट किए गए हैं कि अब जो है फॉल्ट हार्डवेयर वाइज बहुत ही कम मिलेंगे, सॉफ्टवेयर अधिक मिलेगा। जो दो साल में आपको देखने को मिलेगा सामने, वो ये टेक्नोलॉजी के चेंजेस हैं और जैसे जैसे अपग्रेड हो जा रहा है उसी हिसाब से हमारे फॉल्ट भी उसी के अनुसार आते हैं। तो इसमें आपको अब समझने की ज़्यादा ज़रूरत है इसको, यानी पहले फॉल्ट की टेस्ट आउट दूसरे तरीके से होती थी, वोल्टेज को आप देखकर जान जाते थे। अब क्या है, अब इसके सिम्टम को समझना होगा और उसके सिम्टम के अनुसार ही जो है सारे फॉल्ट को टेस्ट आउट करना होगा। तो यहाँ पर देखिए, जैसे ये कोई भी एंड्रॉयड सिस्टम है उसमें जो इनपुट से कोई भी ऑडियो वीडियो जो आ रहे हैं सिग्नल, वो सीधे यहाँ पे डिस्प्ले के रूप में पैनल पे आते हैं। और इसका आप काम से ही जान गए होंगे कि जैसे बीच में ये रहता है जो हमारा प्रोसेसर है, वो कोई भी प्रोसेसर का काम होता है वो बीच में ही मध्यस्थता करता है। जैसे इंटरफेरेंस जो काम होता है उसका, कि यानी बीच में जैसे कोई भी सिग्नल इन हो रहा है उसे प्रोसेस करके उस सिग्नल के अनुसार और इसके अनुसार उसे जो है आगे भेज देना डिस्प्ले के रूप में और यहाँ पे साउंड के रूप में, यानी दोनों को अलग कर देना और मैच कर देना, यानी टोटल सिंक्रोनाइजिंग करके जैसा भी सिग्नल है उसे सेंस करके उसके अनुसार यहाँ पे आउटपुट के रूप में आपको पैनल पे दिखाने का और स्पीकर पे सुनाने का काम करता है। अभी जो पहले इतना ही काम लिया जाता था कि कोई भी ऑडियो वीडियो इन होता था, अब इसके अलावा इस पे और भी जो काम है कि आप टोटल कंप्यूटर के भी काम ले सकते हैं, क्योंकि अब मल्टीमीडिया यहाँ पे इंक्लूड होने से जैसे मोबाइल पे आप काम लेते हैं, सेम यहाँ पे टीवी पे भी काम ले सकते हैं। अब पहले जो टीवी प्रॉब्लम आते थे अब वो सारे डिफरेंस इस पे मिलेंगे, क्योंकि सारे सिस्टम चेंजेस मिलेंगे। क्योंकि अभी जो मदरबोर्ड एंड्रॉयड आ रहे हैं, अभी देखिए दो तीन महीने बाद ये इसमें भी चेंजेस मिलेंगे, अलग वो आ रहा है सिस्टम। तो ये सब सारी चीज़ें जो है चेंज हो रही हैं लगातार। अब आपको अपडेट रहने की ज़रूरत है कि क्योंकि पहले आप कभी-कभी किसी चीज़ को देखते समझते थे, अब आपको टेक्नोलॉजी को रोड डे बाय डे, जैसे कोई न्यूज़ देखा जाता है तो जैसे जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं उनको टेक्नोलॉजी के बारे में डे बाय डे उस चीज़ को रीड आउट करना होगा, यानी टाइम निकाल कर, ये नहीं कि कंटिन्यू नहीं है ऐसा। तो उसे कब कौन सा टेक्नोलॉजी आ रहा है और किस पे कौन सा काम है तो उसे समझने की भी बहुत ज़रूरत है। क्योंकि पहले था कि ओल्ड होने पे भी फॉल्ट आते थे, अब कोई नया सिस्टम भी आ गया तो भी ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा कि अगर सेटिंग मिसिंग हो गई तो भी आपके सामने लोगों को तुरंत रिस्पांस चाहिए, तो भी आपको जब इसके बारे में नॉलेज होगा तो आप उसके प्रॉब्लम को एक रिमोट से भी सॉल्व कर सकते हैं। ये भी एक फॉल्ट ठीक करने का एक वो है, क्योंकि मिस सेटिंग मिसिंग करना भी जो है एक फॉल्ट क्रिएट होता है कि सब कुछ ओके होते हुए अगर किसी ने ठीक से सेट नहीं किया या चलाना नहीं जानता, लेकिन आपने उसे अपडेट कर दिया, चला दिया, तो भी जो है अब तो खैर ऑनलाइन ही सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और कंपनी भी आने वाले समय में जो अपने डिवाइस के फॉल्ट फाइंडिंग है वो टोटल ऑनलाइन ही बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगे कि टोटल सॉफ्टवेयर वाइज सारे चीज़ें रीड आउट कर ली जाएंगी और वो एक कंट्रोल के ज़रिए वहाँ पे सारे काम अपने कस्टमर के मैनेज करेंगे कंपनी। तो ये सारे सिस्टम अपने आप टेक्नोलॉजी के द्वारा हो रहा है, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का विकास हो रहा है। तो जो पहले था उस चीज़ में चेंजेस लाने के लिए हमको अपने माइंडसेट चेंज करने पड़ेंगे और उस हिसाब से हमको थोड़ा सा रीडिंग करना पड़ेगा अपडेट होने के लिए। तो ये है सिस्टम, आप समझ गए होंगे कि जैसे यहाँ पर दिखा दें, ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है आईसी, जो Microprocessor बोलते हैं। ये यहाँ पर देखेंगे, ये हमारा फाइव फाइव पेयर का ये जो सिग्नल आउट हो रहा है, यानी इसमें देखेंगे तो आप यहाँ से जैसे हमारा जीरो वन ये यहाँ से स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ से जो स्टार्टिंग होगी जिससे जीरो से होता है, जीरो माइनस जीरो प्लस, ठीक, फिर उसके बाद वन माइनस वन प्लस, फिर टू माइनस टू प्लस, ये तीन हो गए, ठीक, जैसे पाँच है। अब इसके बाद मान लीजिए clock minus clock plus, minus और प्लस का मतलब हुआ जैसे क्लॉक प्लस माइनस हो गया, तो ये तीन पेयर और बीच में ये क्लॉक माइनस क्लॉक प्लस, फिर इसके बाद आ गया थ्री माइनस थ्री प्लस। अब ये माइनस प्लस थ्री क्यों लगा? ये थ्री ये इंडिकेट कर रहा है, यानी यहाँ पे तीन ये ले ले और एक बीच में क्लॉक छोड़ दें, ये तीन जो हमारा है आर जी बी। अब ये थ्री माइनस प्लस जो बता रहा है, ये थ्री का मतलब हुआ ये तीनों इसी में कंबाइंड है, यानी सिंक्रोनाइजिंग के लिए जो इसमें कई सिग्नल, जैसे हमारे पहले colour TV C R T TV में जो वाई सिग्नल होते थे या टोटल जो सिग्नल आते थे, तो उसमें सिंक सेपरेटर के द्वारा अलग-अलग चीज़ों को जो है छांटने का काम किया जाता था। तो उस हिसाब से जैसे चार पांच सिग्नल जो होते थे उसमें टोटल एक में रहते थे। तो उसी हिसाब से यहाँ पे आप देखेंगे क्लॉक अलग हो गया जो टाइम को इंडिकेट कर रहा है, और ये आर जी बी हो गया, ये कलर को इंडिकेट कर रहा है। फिर ये जो हमारा जैसे थ्री माइनस थ्री प्लस, तो इसमें ये तीनों कलर इंक्लूड है, आप इसे वाई सिग्नल भी कह सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया था उसमें कम वो कंपोनेंट मोड, जिसमें आपको ब्लू और ये क्या नाम है रेड ब्लू ग्रीन तीन उसमें बताए थे, क्या नाम है सैमसंग वाले अभी कुछ दिन पहले वीडियो में। तो ये वही चीज़ें कलर के रूप में आ रही हैं और यही तीन कलर जो बेसिक कलर हमारा आरजीबी, इसी के द्वारा हमारा वाइट ब्लैक सब कुछ जो है एक सिस्टम के थ्रू यहाँ पे आपको जो इमेज दिखाई देता है ये इसी तरीके से दिखाई देता है। इसमें सिग्नल टोटल रहते हैं। ये हम डीएसओ पे आपको दिखाएंगे कि इसमें जो सिग्नल वीडियो इन होते हैं तो उस समय का पोजीशन यहाँ पे क्या होता है, और जब सिग्नल यहाँ पे नहीं रहते हैं तो उस समय के यानी उस टाइम के पोजीशन यहाँ पे क्या होते हैं, उसके ग्राफ कैसे होते हैं। ठीक है, तो और अब यहाँ पे आ गया फाइव फाइव पेयर। मान लीजिए फाइव फाइव का मतलब हुआ कि अगर फाइव पेयर ही केवल यहाँ पे यूज है तो ये एच डी हुआ, और अगर टेन पेयर है ये तो फुल एच डी हुआ। इसी तरीके से ये पेयर हमारे बढ़ते जाएंगे तो हमारा फोर के, हमारा एट के जो भी रेजुलेशन है वो चीज़ें चेंज होती जाएंगी, अपडेट होती जाएंगी। तो ये एक मेथड है। जैसा कि मैंने बताया था कि अब जो भी सिस्टम है एक स्विच समझ लीजिए कि जैसे आप कोई बटन दबाते हैं तो बटन दबाने के बाद तुरंत यहाँ पे जैसे हमारा फ़ैन ऑन हो गया या ट्यूब ऑन हो गया या बल्ब ऑन हो गया, तो ये जो सारी चीज़ें ऑन ऑफ हो रहे हैं एक स्विच की तरीके से आप उसे ऑन ऑफ कर रहे हैं। और अब अगर मान लीजिए स्विच भी नहीं है तो आप रिमोट के थ्रू भी फ़ैन को ऑन ऑफ कर सकते हैं, स्लो फास्ट कर सकते हैं। तो ऐसे है। अब ये इसमें क्या है कि इसमें आप किसी चीज़ को एक स्विच मान लीजिए या एक कमांड रिमोट से दे दें या इसके बटन को ऑन कर दें, तो यहाँ पे एक स्विच होगा जो हमारा कमांड के रूप में इस पर इंफॉर्मेशन जाएगा, जिसके द्वारा आगे जो है इसके प्रोसेस ऑन हो जाएंगे जिस पे ये आप सेट किए होंगे। जैसे मान लीजिए हमारा एच डी एम आई पे सेट है तो आपने इसे कमांड दिया ऑन का, यानी अगर हमारा हमारा सेट स्टैंड बाई में है तो कमांड पाते ही ये स्टैंड बाई रिलीज हो जाएगा। रिलीज होते हुए होते ही यहाँ से जो आउट होगा पैनल ऑन के लिए सप्लाई, यानी पहले से यहाँ फाइव वोल्ट या ट्वेल्व वोल्ट पैनल के हिसाब से वोल्टेज रहेगा, लेकिन ये वोल्टेज जैसे यहाँ पे आएगा तो तुरंत ये जो है सप्लाई अगर ट्वेल्व का है तो ट्वेल्व बाईपास हो जाएगा, या फाइव है तो फाइव पास हो जाएगा और ये सीधे पैनल पे आ जाएगा, पैनल अपना काम करना स्टार्ट कर देगा। अब यहाँ जैसे इसको कमांड मिलता है तो यहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए कि दो चीज़ें आउट होती है ड्राइव करने के लिए। जैसे एक स्विच ऑन किया गया तो स्विच ऑन करते ही तुरंत यहाँ पे जिसे स्टैंड बाय रिलीज हुआ तो ये यहाँ पे ऑन कर देगा, उसके बाद ये बी एल ऑन जो है बैकलाइट को ऑन कर देगा। अब ये दोनों ऑन होते हुए जैसे यहाँ पे जो भी सिग्नल आ रहे हैं आपको यहाँ पे दिखाई देना स्टार्ट हो जाएगा पैनल पे। इसी तरीके से एक बेसिक रूप से इस फंडामेंटल को आपको समझना ज़रूरी है, क्योंकि इस समय जो टेक्नोलॉजी है आप मदरबोर्ड पे देखते होंगे एक आईसी बड़ी सी दिखती होगी और बहुत सारे कंपोनेंट आपको नहीं दिखते होंगे जैसे कि पहले रहते थे। साउंड का अलग हो गया और हमारा जो बैकलाइट का अलग हो गया और सिस्टम का अलग हो गया और स्टोरेज का अलग हो गया। तो ये सब सारे मदरबोर्ड पे आपको देखते होंगे। आ, आने वाले समय में और भी इसे कम्पैक्ट के रूप में देखेंगे कि जो काफ़ी छोटा और उसमें पैनल में इंक्लूड मिलेगा।
जो आप काफ़ी इजी तरीके से उसे चेंज करना ही एक ऑप्शन होगा। और जैसा कि मैंने बताया है कि सॉफ्टवेयर से ही सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर लिए जाएंगे और फॉल्ट भी आएगा तो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ही आएगा, इसलिए वो फॉल्ट को ट्रेस आउट करके और उसी सॉफ्टवेयर के द्वारा सॉल्व करने का जो मेथड होगा अब वही होगा। तो ये तो हुआ हमारा टेक्नोलॉजी की बात। और मान लीजिए कुछ ऐसे वीडियोज़ हम मान लीजिए आपको डालते हैं तो उसमें ये समझिए कि मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ और उसमें आपको फॉलो करना ना करना वो आपकी मर्ज़ी होती है। और कभी-कभी देखिए कुछ वीडियोज़ हम डाल के तुरंत डिलीट भी कर देते हैं या उसे प्राइवेट कर देते हैं। अब कुछ लोग देख पाते हैं, देख पाते नहीं देख पाते, नहीं देख पाते। और ये मैं करता हूँ, जो उचित लगता है उसे मैं प्राइवेट प्राइवेट कर देता हूँ, नहीं उचित लगता तो उसे नहीं करते हैं, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के ऊपर है जो चीज़ें अगर उस पर करेंगे, क्योंकि हर बात सब पे लागू नहीं होता। तो हमारे उस बात को आप अगर जिसे यकीन ना हो उसे प्रयोग करके देख सकता है, यानी आप देख सकते हैं जो भी हम मैं बात कर रहा हूँ, या अगर आपको उस पर ज़रा सा भी डाउट हो रहा है उस बात को, या आपको फर्जी लग रहा है या किसी भी एंगल से वो रॉन्ग लग रहा है, तो आप जिसको मैं बता रहा हूँ उस चीज़ को आप फॉलो करके, उसे प्रयोग करके, उसे ऑब्जर्वेशन करके उस चीज़ को आप जान सकते हैं कि क्या राइट है क्या रॉन्ग है। तो नेक्स्ट आप खुद ही आप आके कमेंट करके बता सकते हैं। तो जो चीज़ें सत्य है वही चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, और ऐसा नहीं कि हमारे बताने से ये आप पे इफ़ेक्ट हो रहा है या आपके बिजनेस पे इफ़ेक्ट हो रहा है। ये सब सारी चीज़ें अपने आप हो रही हैं। मैं इसमें केवल इसलिए मैंने आपको बता दिया था कि जो लोग नहीं जानते थे, जिनको हमसे प्रॉब्लम था कि ये सबको सिखा दे रहे हैं, सबको बता दे रहे हैं, इंटरनल इतना बताने की ज़रूरत नहीं है, तो उन लोगों के लिए मैं उसके पहले वाली वीडियो में बताया है, अपना जो चीज़ें बताई, नहीं तो मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं थी। क्योंकि मैं देखिए यहाँ आसपास सब लोगों को मालूम होगा कि मैं कस्टमर तक को भी शेयर कर देता हूँ। ऐसा कुछ नहीं मैं सोचता कि हमारा कस्टमर या उनका कस्टमर, कस्टमर का काम हो जाए, कहीं भी हो जाए, कैसे भी हो जाए, उसे जो है सही जगह पे पहुँच के अपना सही काम करा ले, इतना उद्देश्य रहता है। बाकी ऐसा कुछ नहीं मेरा मेथड है। और जो नहीं जानते वो अपना हमारे आसपास पता लगा सकते हैं इस मेरे बारे में। और उससे आज मैं इस चीज़ को बता सकता हूँ कि मेरे पास कोई भी कमी ऐसा नहीं दिया है ऊपर वाला कि हमारा जो कस्टमर है कम हो गए या आप कस्टमर नहीं है। तो ये सब सारी चीज़ों को एक हमारा डर होता है जो आप लोग सोचते हैं कि वो जान गए। अगर आपके काम सही हैं, आप अपने जगह पे सही हैं, आप अपने जगह पे फोकस्ड हैं, तो कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता कहीं किसी से। इसलिए आपका जो भी फोकस होना चाहिए अपने काम पे होना चाहिए और उसमें एक ईमानदारी होनी चाहिए जो आपको आगे ग्रो करने में काफ़ी हेल्प होता है। और ये टेक्नोलॉजी आज है कल नहीं है। तो आज की वीडियो में बस, और इसको इसलिए बताया था कि मैंने जो 21 ईयर इन होके काम किया था और इस समय फोर ईयर ओपन होके काम किया हूँ, यानी जो सिखाने और बताने टेक्नोलॉजी को समझने वाला, ये दोनों चीज़ों को मैं काफ़ी उसे डीपली तरीके से समझ के जान रहा हूँ कि समझ रहा हूँ, क्योंकि पहले जो हमारा कंसंट्रेशन था वो काफ़ी हद तक जो है एक फिक्स था, लेकिन इस समय जो हमारा कंसंट्रेशन है वो चीज़ें ना चाहते हुए भी जैसे बिखर जाना होता है, तो इसी तरीके से वो चीज़ें एक बिखराव के रूप में, यानी जो ध्यान होता है, जो कंसंट्रेशन होता है, वो कई एंगल से बिखर जाता है। यानी जैसे लोग कहते हैं ध्यान लगाने का, ध्यान लगाना नहीं होता, ध्यान को इकट्ठा करना होता है। किसी चीज़ का मान लीजिए बिखराव कर दिए तो वो अलग-अलग जगह पे बट गया, उसी में खर्च हो गया। और किसी चीज़ को इकट्ठा करके सारा फोकस्ड करना, यानी जैसे आप लाइन से देखते हैं कि जब वो इकट्ठा एनर्जी होती है तब वहाँ पे पेपर बर्न होने लगता है। तो सेम हमारा ये जो है माइंड ये भी है, अगर इकट्ठा किसी तरीके से फोकस्ड होगा तो वहाँ वो काम ठीक तरीके से करेगा। तो मैं उस समय का जो इन होके काम किया था और आउट होके काम किया था, तो इसलिए दोनों चीज़ों को बताया। तो उसमें क्या होता है कि अब मान लीजिए हर व्यक्ति हमारे तरह का मान लीजिए काम करे बंद करके, तो उसमें पैसा कैसे आएगा? क्योंकि हमारा सिद्धांत अलग है, हम हमको कोई और चला रहा है, हम उसके अनुसार चल रहे हैं, हमारा ड्राइव सिस्टम अलग है। तो आपको हम जो नॉलेज दे रहे हैं, नॉलेज को शेयर कर रहे हैं आप लोगों के काम आने के लिए। आप अपने तरीके से काम करें, मेरा कोई नहीं है। नहीं तो जैसे अभी मान लीजिए हमारा ड्राइंग बनाने में काफ़ी इंटरेस्ट है, ड्राइंग बनाने में पूरा पूरा दिन चला जाता है। आप लोग अगर पूरा पूरा दिन खाली ड्राइंग बनाए तो मिलेगा क्या? अब हमको जो मिलना होता है बनाते ही समय मिल जाता है। तो आप सोचें दोनों में अंतर है, तो इसलिए मैं इस चीज़ को बताना ज़रूरी समझा। और आपको लगेगा कि इसमें कुछ नहीं मिला तो टाइम कैसे वेस्ट हुआ, हमको लगा कि अब हमको बहुत कुछ मिल गया तो बात ख़त्म हो गई। तो इसलिए जो है आप अपने पे काम पे फोकस करें, और ये बताना ज़रूरी था क्योंकि आप जब जानेंगे तो उस पर अलर्ट होंगे उस टाइप से, और जब आदमी अलर्ट होता है तो स्टीयरिंग घुमा लेता है, नहीं तो एक्सीडेंट का डर रहता है। तो थैंक यू दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.